नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं The Khabardar News। आज हमारे साथ हैं बिंद के सुपरस्टार, एक बघेली गायक और महुआ फेम sudhir pandey जी। नमस्कार।
नमस्कार, प्रणाम। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा The Khabardar News का और आपका और सभी दर्शकों का। आप सभी का प्यार आशीर्वाद ऐसे बना रहे और जितने भी हमारे दर्शक देख रहे हैं आप सभी को मेरा सादर प्रणाम।
और इसके साथ हम ये जानना चाहते हैं कि बघेली पे आने का फैसला भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को छोड़ करके, जो आज एक बेहतर ऑप्शन हो सकता था भविष्य के हिसाब से, ये कठिन फैसला नहीं हुआ?
जी, मैं लगभग 2008 से गायकी के क्षेत्र में हूँ और घर वालों के ना चाहते हुए भी मैंने सिंगिंग लाइन को चुना और महुआ चैनल पे मैं लगातार तीन साल काम किया और अच्छा नेम फेम था, भोजपुरी इंडस्ट्री में काम कर रहा था, अच्छे अच्छे सारे सेलिब्रिटी से अच्छा संबंध है, लेकिन मुझे वो अपनापन महसूस नहीं हो रहा था। जब मैंने ये देखा कि अविनाश भाई बघेली भाषा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और बघेली भाषा का प्रमोशन कर रहे हैं, उस समय हमारा एक गाना आया था तोहरा में बसेला प्राण, भोजपुरी में एल्बम था। वो गाना अविनाश भाई को इतना अच्छा लगा, उनका बहुत ही पसंदीदा गाना बन चुका था उस ज़माने में भी और आज भी उनका पसंदीदा गाना है। तो उन्होंने उस गाने को सुना और हमको फ़ोन किया अविनाश जी ने कि सुधीर जी आप बिल्कुल बघेली फिल्म इंडस्ट्री बनाया जाए, आप भोजपुरी इंडस्ट्री को छोड़ दें और अपनी भाषा पे काम किया जाए। कहीं ना कहीं मेरी भी इच्छा थी, हार्दिक इच्छा थी कि बघेली पे काम किया जाए और मैंने भोजपुरी इंडस्ट्री से रिज़ाइन कर दिया, मैंने टीवी चैनल छोड़ दिया और मैं बघेली में काम कर रहा हूँ। और पहला गाना मैंने दो तीन गाना बोल बम के समय, बोल बम के जो भक्त जाते हैं सावन के समय, उसमें हमने दो गाना गाया था और एक आइटम सॉन्ग गाया था, तीन एल्बम किया शुरुआती दौर में। फिर इसके बाद मैंने शौचालय एक प्रेम कथा, जो बघेलखंड की और बघेली भाषा की सबसे सुपरहिट फिल्म है, उसके व्यूवर्स भी अच्छे खासे हैं, सभी दर्शकों का मैं हार्दिक आभार भी जताना चाहूँगा। उसमें मैंने एक गाना गाया था, जब से हम तोहका दिखन जाने जाना, तब से ई दिल होइगा तोहरे दीवाना, हम त बिसर गए सगला जमाना, होठे माँ रही गए बस तोहरे तराना। जो मेरे इस गाने का मुखड़ा बस यूज किया गया था, पूरा गाना भी आना बाकी है, उस पर अभिनय अविनाश भाई ने किया है और करेंगे पूरा पूरे गाने में अभिनय। और दूसरा मेरा भी एक गाना रहेगा जो एक फिल्म अविनाश भाई बना रहे हैं, फिल्म का नाम है दुल्ही चाही बम्बई वाली। उसमें मेरा एक गाना है जो आशीष पांडे पंचू अकेला जी ने लिखा था, लिखा है बहुत ही शानदार शब्दों के साथ में। वो है, अरे देह बोरी भेजिन मलाई माँ, अब बेसन मिलाइन गोराई माँ, तोहका गढ़िन जब भगवन हो, छुट्टी के दिन खुदाई माँ अच्छी जो सब दिन है कमाल डर के हो देवता तोह का बनाई डिटल डर के। ये फिल्म का गाना है। और अभी दो तीन दिनों पहले एक और गाना मैंने गाया था, अविनाश जी ने उस पर अभिनय किया है और शालू शर्मा जी ने अभिनय किया है अभिनेत्री के रूप में। वो गाना है, अरे ओई से हम कड़की से, ओई से हम कड़की से हैन परेशान हो मगावा थी लक्ष्मी वाला मेकअप सामान हो मगावा थी फॉरेन वाला। इस गाने की शूटिंग हो गई है और ये भी जल्द आएगा। और फिर इसके बाद अभी एक अविनाश तिवारी जी का एक वीडियो आया था एकादशी चंद्रकली के, जिसमें मेरा एक गाना था, अरे अम्मा जी कढ़ गई बोलौआ ममई के माँ है देवरानी, चला सजन दोनों जन भीजी अगनवा माँ बरसत है पानी। ये भी पूरा गाना आने वाला है। और मेरा ये उद्देश्य है कि अगर हमारे दर्शकों का ऐसे ही प्यार आशीर्वाद बना रहा तो वो दिन दूर नहीं है कि अपनी बघेली फिल्म इंडस्ट्री तैयार होगी और मैं बघेली में इतने गाने गा दूंगा, इतने गाने गा दूंगा हर टेस्ट के कि लोग भोजपुरी सुनना भूल जाएंगे। मैं तन मन धन से बघेली भाषा के लिए समर्पित हूँ और मरते दम तक समर्पित रहूँगा।
लेकिन जब एक लोक साहित्य की बात होती है, लोक गीतों की बात होती है और एक स्थानीय स्तर के फिल्म इंडस्ट्री की बात होती है तो भोजपुरी का नाम सबसे पहले सामने आता है।
जी। बिल्कुल।
और आज के दौर में कहीं ना कहीं जो भोजपुरी में अश्लीलता या फिर ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, तो कहीं ना कहीं एक दर्शक के तौर पर बघेलखंड के लोगों का जो संस्कार है, जो उनकी मर्यादाएं हैं, तो इस चीज़ को रोकती हैं।
बिल्कुल।
तो इस बारे में जो हमारे नए कलाकार हैं तो उनके बारे में आपका क्या संदेश है?
मैं विंध्य क्षेत्र के सभी कलाकार भाइयों को अपने इस The Khabardar News के माध्यम से संदेश देना चाहूँगा कि किसी भी प्रकार की ऐसी वीडियो ना बनाएं, ऐसे गाने ना गाएं कि जैसे भोजपुरी में अश्लीलता है वैसे बघेलखंड में अश्लीलता हो, क्योंकि हमारी संस्कृति और सभ्यता इतनी सुंदर और स्वच्छ है, इसे हम जितना ही बरकरार रख के चलेंगे उतना ही हमारे लिए भलाई रहेगी हमारे समाज के लिए। ऐसा वीडियो या गाना बनाए जो संदेशात्मक हो या मनोरंजन हो, आइटम सॉन्ग भी हो, तो मतलब एक सीमा के दायरे में रह के हो, मर्यादा का बिल्कुल मर्यादा का उल्लंघन ना हो।
मर्यादा मर्यादाओं से बंधा हुआ होना चाहिए।
ये मैं हाथ जोड़ के सभी कलाकारों से निवेदन करना चाहूँगा।
और जो आपका पहला गाना था जीवन का, उस बारे में आज कुछ बताया जाए, इस रात से पर्दा खोला जाए आज।
बिल्कुल बिल्कुल। मेरे ज़िंदगी का सबसे पहला गाना था, क्या मैं शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय गढ़हरा में पढ़ता था, सिंगरौली ज़िले में। तो वहाँ के प्राचार्य थे राजकिशोर द्विवेदी जी। उन्होंने हमसे कहा कि सुधीर तुम हमेशा स्कूल में प्रथम पुरस्कार पाते हो। चौबीस मई सन दो हज़ार आठ में हमारा सिंगरौली ज़िला जब बना तो उस समय हमारे कलेक्टर थे पी नरहरी जी, तो उन्होंने उदित नारायण जी को आमंत्रित किया सिंगरौली महोत्सव में। तो स्कूलों में लिखित आदेश दिए कि जो यहाँ के स्थानीय कलाकार हों यहाँ पे आकर के अपनी प्रस्तुति दें, उन्हें एक प्लेटफॉर्म मिलेगा। तो हमारे प्रिंसिपल सर ने बोला कि सुधीर जी, सुधीर चलो तुम्हारा ऑडिशन में फॉर्म सबमिट करवा देता हूँ। तो मैंने बोला सर हमसे धुरंधर धुरंधर गाने वाले हैं, हमको कौन पूछने वाला है। लेकिन हनुमान जी महाराज की कृपा ऐसी हुई कि मैं ऑडिशन दिया और मुझे प्रथम पुरस्कार मिला। मुख्यमंत्री महोदय के हाथों मैंने सम्मानित होकर के मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली अनुभव किया। और मेरे घर वाले नहीं चाहते थे कि मैं सिंगर हूँ बनूँ, और मैंने वो गीत गाया था उस समय पे कि धन धन सिंगरौली के भुइयाँ की जग में आजोर भइल बा, ए राजा हम जब सिंगरौली की देख के दुनिया में शोर भइल बा। ये मेरे ज़िंदगी का पहला गाना था जिससे मुझे सिंगरौली ज़िले में काफ़ी लोकप्रियता मिली। और कलेक्टर पी नरहरी साहब और एसपी इरशाद बली जी का मैं हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं, क्योंकि उन्होंने मेरा रजिस्ट्रेशन मध्य प्रदेश सांस्कृतिक कार्यक्रम भोपाल में करवाया, जिसके बदौलत मुझे एक नई पहचान मिली और मध्य प्रदेश के सभी ज़िलों में मैंने अपनी प्रस्तुति दिया। और मध्य भारत देश का लगभग दो चार ही प्रदेश ऐसा होगा जहां पे हमने अपनी प्रस्तुति नहीं दी होगी। और 2008 से मैं गायकी के क्षेत्र में हूँ। अपने जीवन काल में मैंने लगभग 1000 से ऊपर स्टेज शो किया है, चाहे वो गवर्नमेंटल स्टेज शो हो या फिर प्राइवेट हो।
इतनी कम उम्र में इतने सारे स्टेज शो बहुत बड़ी बात है और बहुत सारी बधाइयाँ और बहुत सारी शुभकामनाएं हैं आपके इस लंबे सफ़र के लिए।
बिल्कुल, ये सब हमारे भगवान रूपी दर्शकों का आशीर्वाद और प्यार है। और आप जैसे पत्रकार भाइयों ने भी मुझे आगे बढ़ाने में अपना अहम योगदान निभाया है, चाहे वो सीधी, सिंगरौली, रीवा, सतना कहीं के भी पत्रकार भाई हों, मैं उनका भी हार्दिक जो है आभार व्यक्त करूंगा। और सभी शासन प्रशासन के लोगों का मुझे आगे बढ़ाने में अहम योगदान रहा है। और मैं सदैव मेरा मकसद अमीर बनना या बहुत बड़ा प्रसिद्ध गायक बनना नहीं है। मैं सिर्फ अपनी मिट्टी के लिए निःशुल्क और निस्वार्थ भाव से गायकी कर रहा हूँ, सेवा कर रहा हूँ। माँ सरस्वती ने मुझे जो अपना आशीर्वाद दिया है, उस माँ सरस्वती के आशीर्वाद से मैं सदैव अपने दर्शकों को कुछ न कुछ अलग एकदम नए अंदाज में हमेशा मैं सुनाता रहूँगा अपनी गीतें। बस आप सभी लोगों का प्यार आशीर्वाद सदैव यूं ही बना रहे।
और avinash films और आप लोग का जो एक साझा नया प्रोग्राम है, जो एक बड़ा प्रोजेक्ट है, दुल्ही चाही बम्बई वाली, इस बारे में दर्शकों से क्या कहना चाहते
ये बहुत ही अच्छी स्टोरी है, गांव की स्टोरी है, एकदम देसी स्टोरी है। और आ, मतलब इस पे मुख्य अभिनेता अविनाश जी रहेंगे और अभिनेत्री आ, का भी डिस्कस नहीं हो पाया है, वो भी जल्द ही जो है आ, आप लोगों के सामने रखा जाएगा।
किसी नए चेहरे को देख सकते हैं एक बार फिर से हम लोग।
हाँ, हो सकता है, अभी बात चल रही है, अविनाश जी ने जो है डिस्कस किया था कि हो सकता है कभी किसी नए चेहरे को फिर से हम लॉन्च कर सकते हैं। और भगवान ने चाहा तो वो भी दिन दूर नहीं है कि हम लोग ढाई से तीन घंटे की फिल्म बनाएंगे और पूरे मध्य प्रदेश के सभी थिएटरों में रिलीज करेंगे। और बघेली भाषा को अविनाश तिवारी जी ने एक बहुत ही अच्छा मुकाम दिया है। और जो भी मैं गीतें गाता हूँ तो आशीष अकेला पं-, पंचू जी के द्वारा लिखी रहती हैं, बहुत ही अच्छे शब्दों के साथ लिखते हैं, बहुत अच्छे राइटर हैं। और मेरे सभी गीतों पे, लगभग ज़्यादातर गीतों पे सदैव जो है अभिनय अविनाश भाई का रहेगा। और विंध्य क्षेत्र के जो भी उभरते हुए कलाकार हैं, मैं सभी कलाकारों को भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म दूंगा। जितना भी हमसे हो सकेगा मैं सबकी मदद करता रहा हूं और आगे भी करता रहूँगा।
और हम ये जानना चाहते हैं कि क्या sudhir pandey को दर्शक पर्दे के सामने भी देख पाएंगे कि बैकग्राउंड म्यूजिक ही देते रहेंगे आप?
<laughs> बिल्कुल, वैसे तो आ, मेरा प्रोफेशन सिंगिंग है, प्लेबैक सिंगर हूँ मैं। और सच्चा देशभक्त फिल्म में मैंने कैप्टन का रोल किया था और आर्मी का रोल था मेरा, जैसा कि दर्शकों ने देखा भी है।
जी।
और हो गया, बस दर्शकों की इच्छा रहेगी, उनका आदेश रहेगा तो मैं ज़रूर पर्दे के सामने भी आऊँगा, लेकिन पर्दे के पीछे तो मैं 110% जो है डटा रहूँगा हमेशा।
हमेशा उम्मीद की जा सकती है और हमेशा ये विश्वास चलता रहेगा, ये सफ़र चलता रहेगा। हम आपके इस सफ़र के स्वर्णिम होने की, उसके उज्जवल भविष्य की बहुत सारी कामनाएं करते हैं और Khabardar News की तरफ से उम्मीद करते हैं कि एक ढाई घंटे की, तीन घंटे की जब मूवी बने, जब मल्टीप्लेक्सेस पे हमारे बघेलखंड की मूवी रिलीज होगी, तब भी आप इसी तरह से हमारे चैनल पे इंटरव्यू दे रहे हो।
धन्यवाद है जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल। मैं जो मैं 2008 में था sudhir pandey, आज भी वही sudhir pandey है। मैं जिस तरह से लोगों से पहले मिलता था उसी तरह से आज भी मिलता हूँ और सदैव आजीवन मिलता रहूँगा, क्योंकि मेरी ये सोच है कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, और मैं भी भूखा ना रहूं, साधु भी भूखा ना जाए। मुझे बहुत ज़्यादा अमीर बनने का शौक़ नहीं है और भगवान की कृपा से नमक रोटी चलता रहे। और मैं बहुत बड़ी घराने से हूँ, ये सब हनुमान जी की कृपा है। और आज मेरे घर वाले भी ट्रस्ट करते हैं, जो लोग मुझे सिंगर बनने देना नहीं चाहते थे, आज वही लोग मेरी रिस्पेक्ट करते हैं और मेरी वजह से उनका भी नाम रोशन होता है। और मैंने अपने ज़िले के लिए हर चौबीस मई को अपने ज़िले के वर्षगांठ पर मैं गीतें गाता हूँ। और इस वर्ष मैंने अपने प्रदेश के लिए गाना गाया है, मध्य प्रदेश के लिए। वो गाना मैं दो लाइन सुनाना चाहूँगा।
जी बिल्कुल।
मेरा स्वर्णिम मध्य प्रदेश, मेरा स्वर्णिम मध्य प्रदेश, लुटाता खुशियों का संदेश, स्वर्ग से सुंदर है। मेरा स्वर्णिम मध्य प्रदेश, लुटाता खुशियों का संदेश, स्वर्ग से सुंदर है। ये मेरी गीत मध्य प्रदेश के लिए समर्पित थी।
बहुत बहुत धन्यवाद, आप, आपने अपना अमूल्य समय दिया और उम्मीद करते हैं कि आते रहेंगे, मिलते रहेंगे।
जरूर, बिल्कुल बिल्कुल। हमारे जो हमें आगे बढ़ाने वाले हैं वो भगवान रूपी दर्शक हैं और हमारे पत्रकार साथी हैं, शासन प्रशासन है। मैं सबके सहयोग से आगे बढ़ा हूं और मैं सदैव आप सभी का ऋणी रहूंगा। आप सब जहां भी जब भी बुलाएंगे मैं सदैव आपके लिए हाजिर रहूंगा। और बहुत बहुत धन्यवाद मैं देना चाहूँगा The Khabardar News का। और सभी दर्शकों से मेरा अपील है कि निष्पक्ष और बेबाक खबरों के लिए आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाएं। The Khabardar news channel YouTube में आज ही सर्च करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएं। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। देखते रहिए The Khabardar News. नमस्कार, धन्यवाद।